हेलो बच्चों, आज हम Class 4th की एसएसटी का 27th chapter read करेंगे, जिसका नाम है our national symbols, हमारे राष्ट्रीय प्रतीक। हम यहाँ राष्ट्रीय प्रतीक जैसे नेशनल फ्लैग, नेशनल एंथम और नेशनल एम्बलम के बारे में रीड करेंगे। India has 3 national symbols. Bharat के 3 राष्ट्रीय प्रतीक हैं। First national flag, second national anthem, third national emblem. First राष्ट्रीय ध्वज, सेकंड राष्ट्रीय गान और थर्ड राष्ट्रीय प्रतीक। These are our sacred symbols and we should respect them. ये हमारे पवित्र प्रतीक हैं और हमें इनका सम्मान करना चाहिए। अब इन तीन ही सिंबल्स के बारे में हम डिटेल से रीड करेंगे। The national flag. Our national flag is also known as tricolour. हमारे राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे के रूप में भी जाना जाता है। It has deep saffron at the top, white, white in the middle and green at the bottom. इसमें सबसे ऊपर केसरिया, बीच में सफेद व सबसे नीचे हरा रंग होता है। ईच कलर इज सिग्निफिकेंट. प्रत्येक रंग महत्वपूर्ण है। Saffron stands for courage and sacrifice, white for truth and peace and green for prosperity. भगवा सफेद कलर बलिदान, सच्चाई, शांति के लिए, बलिदान और सच्चाई के लिए, सफेद शांति के लिए और हरा रंग समृद्धि के लिए माना जाता है। The Dharma Chakra has 24 spokes. धर्म चक्र में 24 प्रवक्ता यानी तीलियां होती है। It is the symbol of progress. यह प्रगति का प्रतीक है। The national flag is hoisted on all important government buildings. सभी महत्वपूर्ण सरकारी भवनों पर राष्ट्रीय ध्वज फहराया जाता है। The national flag is a symbol of our freedom. राष्ट्रीय ध्वज हमारी स्वतंत्रता का प्रतीक है। We should respect and honour it. हमें इसका सम्मान करना चाहिए। यानी कि जो राष्ट्रीय ध्वज है वो ट्राई कलर में होता है, उसे तिरंगा भी कहते हैं। इसके तीन कलर कौन-कौन से हैं? सैफ्रॉन, वाइट एंड ग्रीन। और यहाँ इसके तीनों कलर के बारे में बताया गया कि कौन सा कलर किस चीज का प्रतीक है। नेशनल एंथम, राष्ट्रीय गान। हमारा नेशनल एंथम कौन सा है? नेशनल एंथम है जनगण मन। और नेशनल सॉन्ग कौन सा है? नेशनल सॉन्ग है वंदे मातरम।
Our national anthem was composed by the great poet and Nobel literate Rabindranath Tagore. हमारा राष्ट्रगान महान कवि और नोबेल पुरस्कार विजेता रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा रचा गया था। The national anthem is sung on all important occasions. राष्ट्रगान सभी महत्वपूर्ण अवसरों पर गाया जाता है। We should stand to attention whenever the national anthem is being sung. हमें सावधान खड़े होना चाहिए जहाँ पर भी राष्ट्रगान गाया जाता है, यानी कि जब भी राष्ट्रगान की धुन गाई जाती है तो हमें सावधान की स्थिति में खड़े रहना चाहिए। Everyone should learn the national anthem and its tune by heart. सभी को राष्ट्रगान व उसकी धुन को दिल से सीखना चाहिए। The national emblem, राष्ट्रीय प्रतीक। Our national emblem is taken from the upper part of the Ashoka pillar at Sarnath. हमारा राष्ट्रीय प्रतीक सारनाथ के अशोक स्तंभ के ऊपरी भाग से लिया गया है। It consist for of four lions standing back to back. इसमें चार शेर होते हैं जो कि अपनी पीठ को मिलाए हुए रहते हैं। Only three lions can be seen at a time. एक बार में तीन शेर ही दिखाई देते हैं, क्योंकि जो चार शेर होते हैं वो एक दूसरे से पीठ से पिट पीठ टच किए हुए हैं, जिसके कारण हमें कहीं से भी देखें तो हमें कितने लॉयन दिखाई देंगे? थ्री लॉयन दिखाई देंगे। परंतु लॉयन कितने होते हैं हमारे नेशनल एम्बलम में? लॉयन फोर होते हैं। Below the lions there is a chakra और व्हील। शेरों के नीचे एक चक्र या पहिया होता है। This is known as Dharma Chakra that we see in our national flag. यह धर्म चक्र के रूप में जाना जान, जाना जाता है, जिसे हम राष्ट्रीय ध्वज में देख सकते हैं। जो राष्ट्रीय ध्वज में जो व्हाइट पट्टी होती है उसके बीच में जो चक्र होता है उसे क्या बोलते हैं? धर्म चक्र, और वो सारनाथ के इस नेशनल एम्बलम में स्थित। There is a bull to the right of the chakra and a horse to its left. चक्र के दाईं ओर एक बैल है और इसके बाईं ओर एक घोड़ा है। The word Satyameva Jayate are inscribed at the bottom in Devanagari script. सत्यमेव जयते शब्द देवनागरी लिपि में सबसे नीचे खुदा हुआ है। These words means truth alone triumphs.
इन शब्द का अर्थ सत्य अकेले विजय, यानी कि सत्य की हमेशा विजय होती है। The national emblem is found on our currency and government papers. राष्ट्रीय प्रतीक हमारी मुद्रा व सरकारी कागजात पर पाया जाता है। तो ये चैप्टर बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इस चैप्टर में हमने नेशनल फ्लैग, नेशनल एंथम और नेशनल एम्बलम के बारे में डिटेल से रीड किया।